जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel the smart edu for you में। दोस्तों bteup यानी कि board of technical education Uttar Pradesh Lucknow की ओर से आज दिनांक 11 सितंबर 2020 को दो नोटिस जारी किए गए हैं, जो कि आप देख सकते हैं आप अपने स्क्रीन पर। Institute login open for selected institutions, ये एक नोटिस है। और सेकंड जो नोटिस आई है वो आई है date extend to fill sessional games discipline carry over and other marks for even semester 2020 exam. जो कि सेकंड वाला है वो सेशनल गेम डिसिप्लिन और कैरी ओवर के मार्क्स के संबंध में दिया गया है, जो कि इवन सेमेस्टर का है। तो चलिए सबसे पहले हम जो है date extend to fill sessional और मार्क्स जो कि दिया गया है ये इस ऑफिशियल नोटिस को पहले देखेंगे। और मैं आपको बता दूं कि यदि आप खुद ये नोटिस पढ़ना चाहते हैं तो ये ऑफिशियल वेबसाइट जो कि है bteup.ac.in, इस पर जा कर के लेटेस्ट न्यूज़ का जो ऑप्शन है वहाँ पर जा कर के आप ये दोनों ही ऑफिशियल नोटिस प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन को ओपन करते हैं। ये पहली नोटिस है जिसके प्रेषक हैं सचिव प्राविधिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ। सचिव के द्वारा लिखा गया है ये, सचिव जी द्वारा, और लिखा गया है सेवा में प्रधानाचार्य निदेशक यानी कि प्रधानाचार्य और डायरेक्टर जो है डायरेक्टर को लिखा गया है। परिषद से संबंध समस्त राजकीय अनुदानित निजी क्षेत्र की संस्थाएं यानी कि गवर्नमेंट एडेड और प्राइवेट कॉलेजेस के लिए, मतलब कि सभी कॉलेजेस के लिए जो है ये नोटिस है। डेट आप देख सकते हैं, यहाँ लिखा हुआ है 10 सितंबर 2020। नीचे की ओर आते हैं, विषय इसका देखते हैं। विषय है सम सेमेस्टर परीक्षा सितंबर 2020 एवं वार्षिक परीक्षा 2020 के छात्र छात्राओं के सैत्रिक अंकों की ऑनलाइन प्रविष्टि की तिथि बढ़ाए जाने के विषयक। तो जो डेट था फीड अंकों की फीडिंग का, वो डेट था 5/9/2020 यानी कि 5 सितंबर 2020। लेकिन कतिपय यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, किंतु संज्ञान में आया है कि कतिपय संस्थाओं द्वारा अभी तक सेशनल के अंकों की फीडिंग का कार्य पूर्ण नहीं किया गया है। उक्त के दृष्टिगत सभी अध्ययनरत छात्र छात्राओं के सैद्धांतिक एवं प्रयोगात्मक विषयों के सैत्रिक अंकों की ऑनलाइन प्रविष्टि पुनः दिनांक 11 सितंबर से 15 सितंबर 2020 तक की जा सकेगी। ठीक है, तो ये जो डेट थी मार्क्स फीडिंग की, वो डेट जो है 5 सितंबर से बढ़ा करके लास्ट डेट अब कर दी गई है 15 सितंबर 2020। तो 15 सितंबर 2020 तक गवर्नमेंट एडेड और प्राइवेट कॉलेजेस को जो है, जिन्होंने अब नंबर जो है छात्र छात्राओं के अभी तक फीड नहीं किए हैं, वो जा कर के वहाँ पर फीड कर सकते हैं। सेकंड जो यहाँ पर नोटिस आया है वो है institute login open for selected institutions. तो इसे ओपन करते हैं और देखते हैं इसमें क्या है।
सेकंड जो ऑफिशियल नोटिस है वो ओपन हो चुकी है, जिसके प्रेषक हैं सचिव प्राविधिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ, सेवा में प्रधानाचार्य निदेशक परिषद से संबंध निजी क्षेत्र की संस्थाएँ यानी कि प्राइवेट कॉलेजेस के लिए ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। दिनांक है दस नौ दो हज़ार बीस। विषय यहाँ देख सकते हैं आप, लिखा हुआ है सम सेमेस्टर परीक्षा वार्षिक परीक्षा सितंबर 2020 संबंधी कार्यवाही सुनिश्चित किए जाने हेतु संस्था लॉगिन खोले जाने के संबंध में। नीचे लिखा गया है महोदय, उपरोक्त विषयक परिषद के पत्र संख्या प्राविधिक शिक्षा परिषद अनुभाग छः परीक्षा शुल्क 2019 और ये सभी डेट और जो है नोटिफिकेशन नंबर दिए गए हैं यहाँ पर, और भी डिटेल्स दिए गए हैं। और यहाँ पर उसके बाद लिखा गया है उन्नीस आठ दो हज़ार बीस का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें। परिषद के उपरोक्त पत्रों द्वारा आपको परीक्षा शुल्क एवं परीक्षा आवेदन पत्र की हार्ड कॉपी जमा करने हेतु समय समय पर निर्देशित समय समय पर निर्देशित किया गया था। उक्त कार्यवाही सुनिश्चित करने हेतु आपको अंतिम रूप से 25 अगस्त 2020 तक परिषद कार्यालय में पूर्व परीक्षा के परीक्षा शुल्क का ट्रेजरी चालान एवं परीक्षा आवेदन पत्रों की हार्ड कॉपी जमा करने हेतु निर्देशित किया गया था, परंतु आप द्वारा अभी तक वांछित अभिलेख परिषद को उपलब्ध नहीं कराए गए हैं। उक्त के दृष्टिगत आपकी संस्था का लॉगिन भी परिषद द्वारा बंद किया गया है, जिससे आप द्वारा सम सेमेस्टर वार्षिक परीक्षा सितंबर 2020 से संबंधित कोई भी कार्यवाही सुनिश्चित नहीं की गई है। और नीचे लिखा गया है उक्त प्रकरण दिनांक दस नौ दो हज़ार बीस को निदेशक प्राविधिक शिक्षा उत्तर प्रदेश कानपुर की अध्यक्षता में आहूत परीक्षा समिति के बैठक में समिति के सम्मुख विचारार्थ प्रस्तुत किया गया है, जिसमें परीक्षा समिति द्वारा सर्वसम्मति से निम्नवत निर्णय लिया गया। समिति द्वारा प्रकरण पर विचार विमर्श किया गया एवं छात्र छात्राओं के भविष्य के दृष्टिगत सम सेमेस्टर परीक्षा वार्षिक परीक्षा सितंबर 2020 के परीक्षा आवेदन पत्र भराए जाने एवं छात्र छात्राओं को परीक्षा में सम्मिलित किए जाने का निर्णय लिया गया। समिति द्वारा यह भी निर्णय लिया गया है कि संस्थाओं को अंतिम रूप से एक अवसर प्रदान करते हुए वांछित प्रपत्र परिषद में उपलब्ध कराए जाने हेतु निर्देशित किया जाए। संस्थाओं द्वारा यदि निर्धारित समय पर वांछित प्रपत्र परिषद कार्यालय में उपलब्ध नहीं कराए जाते हैं तो संबंधित संस्था का परीक्षा पर रोक लिया जाए एवं संस्था के विरुद्ध नियमानुसार कार्यवाही सुनिश्चित की जाए। परीक्षा समिति द्वारा लिए गए निर्णय के अनुक्रम में आपकी संस्था लॉगिन दिनांक दस नौ दो हज़ार बीस से बारह नौ दो हज़ार बीस के मध्य खोला जा रहा है। तो अंतिम रूप से प्राइवेट, कुछ प्राइवेट कॉलेजेस को जो है मौका दिया जा रहा है ट्रेजरी चालान शुल्क जमा करने के संबंध में और बोर्ड फार्म जमा करने के संबंध में, तो उन्हें जो है फॉर्म जमा कर देना होगा। उनका जो संस्था होगा, संस्था लॉगिन वो ओपन होगा दस नौ दो हज़ार बीस से बारह नौ दो हज़ार बीस के मध्य। तो इसके बीच उन्हें अपना जो है बोर्ड फॉर्म सभी सबमिट करना होगा और फीस जो है, फीस की ट्रेजरी चालान भी जमा करने होंगे। तो bteup से रिलेटेड कोई भी अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और ऑल को सिलेक्ट कर लीजिए ताकि कोई भी अपडेट आपको सबसे पहले मिल जाए। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।